आज्ञाकारी राम। हज़ारों वर्ष पहले दशरथ नाम के एक राजा थे। उनकी राजधानी अयोध्या थी। उनकी तीन रानियाँ थी, कौशल्या, कैकई और सुमित्रा। सबसे बड़ी रानी कौशल्या के पुत्र का नाम राम था। रानी कैकई के पुत्र का नाम भरत तथा रानी सुमित्रा के पुत्रों का नाम लक्ष्मण और शत्रुघ्न था। चारों भाइयों में बहुत प्रेम था। राम सभी भाइयों में सबसे बड़े थे। अतः राजा दशरथ राम को अपना राजपाट सौंपना चाहते थे। किंतु रानी कैकई ने छल पूर्वक राजा दशरथ से अपने पुत्र के लिए राज्य तथा राम के लिए चौदह वर्ष का वनवास मांग लिया। राम अपने पिता के वचनों का पालन करने के लिए सहर्ष वन में जाने को तैयार हो गए। उनके छोटे भाई लक्ष्मण और पत्नी सीता भी हट करके उनके साथ वन में आ गए और चित्रकूट में रहने लगे। राजा दशरथ राम, सीता और लक्ष्मण के वियोग में स्वर्ग सिधार गए। जब भरत और शत्रुघ्न को अपने पिता की मृत्यु और भाई राम के वन में जाने का समाचार प्राप्त हुआ तो वे अत्यंत दुखी हुए। भरत अपनी माता के इस कृत्य पर बहुत लज्जित व क्रोधित हुए। उन्होंने राजगद्दी पर बैठने से मना कर दिया। वे अपने बड़े भाई राम को वापस लाने के लिए चित्रकूट गए। उनके साथ तीनों माताएँ, गुरुजन, प्रजाजन आदि भी गए। सभी ने राम से अयोध्या वापस चलने की प्रार्थना की, किंतु राम ने पिता के वचनों की अवहेलना करना उचित नहीं समझा। राम ने भरत को चौदह वर्ष बाद अयोध्या लौटने का वचन दिया। भरत के जाने के बाद राम चित्रकूट छोड़कर पंचवटी में रहने लगे। पंचवटी में रहते समय लंका के राजा रावण ने धोखे से सीता का हरण कर लिया। अपनी पत्नी सीता को प्राप्त करने के लिए राम ने हनुमान और किष्किंधा के राजा सुग्रीव की सहायता से लंका पर चढ़ाई कर दी। रावण के भाई विभीषण ने भी राम का साथ दिया। विभीषण सदाचारी और ईश्वर भक्त थे। उन्होंने अपने भाई रावण को कई बार समझाया कि वे सीता को सम्मान पूर्वक लौटा दे, किंतु रावण बहुत दुष्ट और दुराचारी था। उसने अपने भाई का कहना नहीं माना, बल्कि उसे अपमानित करके दरबार से निकाल दिया। राम और रावण के मध्य कई दिनों तक युद्ध हुआ। अंत में दुष्ट रावण मारा गया और राम ने सीता को वापस प्राप्त कर लिया। राम के वनवास की अवधि भी समाप्त हो गई थी। अतः वे अपनी पत्नी सीता और भाई लक्ष्मण के साथ अयोध्या लौट आए तथा।